Tata Steel में 7 अलग-अलग कंपनिया मर्ज होने वाली हैं कौन सी है ये कंपनिया? क्यों ये मर्ज हो रही है? इससे Tata Steel को क्या फायदा होगा? As a shareholder, हमें इस मर्जर से क्या फायदा हो सकता है? क्या हमें इस मर्जर के बाद shares को buy करना चाहिए? या फिर अभी buy कर लेना चाहिए? और एक last important point, उन सारे employees का क्या होगा? जो already पुरानी कंपनियों में काम कर रहे हैं और इस मर्जर के बाद कौन से ratio में आपको shares a lot होंगे? वो सारी चीजे हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो जो total साथ कंपनियों मर्ज होने वाली हैं उसमें से चार कंपनियों तो already listed हैं नमबर वन Tata Steel Long Products नमबर टू Tata Metallics थर्ड इस Tin Plate Company of India फोर्थ इस TRF Limited फिफ्थ इस Tata Steel Mining फिफ्थ इस Indian Steel and Wire Products और सेवन्थ इस SNT Mining तो ये साथ कंपनियां हैं जो Tata Steel में मर्ज होने वाली हैं और इसमें से ये चार कंपनियां already listed हैं Now the question is why they are merging और इससे क्या फाइदा होगा तो जो कंपनियों के MD है TV Narendran उन्होंने इस चीज का clarify किया कि ये जो merger हो रहा है इसका main objective है management को streamline करना इन सारी कंपनियों के बीच में एक synergy establish करना सी अगर आपने notice किया होगा ये सारी कंपनियां steel या mining के product से related काम करती हैं और Tata Steel भी उसी segment में है जो कि larger picture में काम कर रहा है तो ये सारी कंपनियां अलग-अलग management से run करने की बजाए अलग-अलग team से run करने की बजाए अगर इन सब को एक umbrella के underlay करके आया जाए तो company की efficiency बढ़ेगी और कौन सी efficiency number one decision लेने की क्योंकि अभी क्या हो रहा है जैसे mining वाली company है तो mining कर रही है product बनाने वाली company है तो steel के product बना रही है अब इन दोनों में उतनी synergy नहीं है और इन में जो management की efficiency वो भी जाहिर सी बात है हिलेगी क्योंकि यहाँ भी management से आपको approval लेना पड़ेगा यहाँ भी management से आपको approval लेना पड़ेगा यह चीज काफे tedious हो रही है जबकि सब काम same segment में कर रहे है same company के लिए कर रहे है everything is Tata की company इसमें से काफी सारी तो Tata Steel की subsidies भी है तो यह काफी logical हो जाता है कि इन सारी कंपनियों को merge किया जाए अच्छा अब merge होने के बाद जैसा कि मैंने आपको बताया management level पे बहुत आसानी हो जाएगे decision लेने में number one number two client sharing बहुत आसान हो जाएगे जैसे already Tata long products and Tata metallics इनका जो काम है यह काफी मिलता जुलता काम है तो इनके clients अलग-अलग यह लोग अपने clients manage कर रहे हैं इनका पूरा management है उसका पूरा approval process है तो वो सारी चीजों से एक तरह से चुटकारा मिल जाएगा जब एक ही management होगा उसका एक clear vision होगा कि मुझे इस company को कहां लेकर के जाना है और उसे सारे निरड़े लेने में आसानी होगी तो यह main objective है और ऐसा भी नहीं कि यह merger कोई बहुत ही new है इसके पहले काफी time से Tata Steel इसके पर लिख करके दे रहा हूँ कि अगर आपके पास TRF के 10 shares है तो आपको Tata Steel के 17 shares मिलेंगे अगर आपके पास Tata Steel Long Product के 10 shares है तो आपको Tata Steel के 67 shares मिलेंगे अगर आपके पास Tin Plate के 10 shares है तो आपको Tata Steel के 33 shares मिलेंगे वहीं अगर आपके पास Tata Metallics के 10 shares है तो आपको Tata Steel के 79 shares मिलेंगे question ही आता है कि आप क्या चाकर कि उन सारे shares को buy कर लो क्योंकि आपको ये arbitrage अगर आप दिखोगे तो वो काफी ज़्यादा हो सकता है कि या रिवो share का price इतना है math करोगे तो थोड़ा ज़्यादा कम ज़्यादा हो सकता है इसा होता है कि देखो शेयर प्राइस जब कि डिसाइड किया जाता है कि इतने में swap ratio करेंगे तो वो अलड़ी management उस पे बैट करके और एक average price के हिसाब से decide करता है daily के price के fluctuation के हिसाब से नहीं और ये CB के rule के हिसाब से है कि आपको एक average price लेना होता है अगर आपको लग रहा है कि आप सिर्फ ये merger की वज़े से buy करना चाहते हो तो मुझे नहीं लगता इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा हाँ अगर आपका Tata Steel पे ही कुछ अलग belief है तो बात अलग है वैसे ये company cyclic चलती है आप यहाँ पे चार्ट में भी notice कर सकते हो कि उपर जाती है नीचे जाती है बाट नेट कुछ बहुत ज़्यादा ऐसे return नहीं बनते है आपको सही time पे पकड़ना होगा कब ये bottom है कब ये up है और एक trick भी मैं आपको बताता हूँ ट्रिक क्या मतलब डेटा में दिख रहे है आप देखो यहाँ पे जब ये 20-25 की range में आता है तो यहाँ पे जरूर बाइ कर लेना चाहिए और 60-70 की range में जाता है तो sell करके निकल जाओ but let's come to the main question आपका जो main question है कि क्या buy करना चाहिए आंसर है नहीं क्यों मैं आपको वो data एक बार present करता हूँ कि क्यों मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा फाइदा नहीं मिलेगा Tata Steel को अब जरा आप यहाँ पर एक बार focus करो यह वो चार कंपनिया है जो लिस्टेड है पहले से और यह मर्ज होने वाली है Tata Steel से जरा Tata Steel का market size देखो एक लाख बीस हजार करोड का यह market size है और वहीं इन कंपनियों का market size देखो देखो share price से कुछ नहीं मालूम पड़ता है देखो यहाँ पर Tata Steel का share price 99 का है जबकि market cap जो है वो एक लाख बीस हजार करोड का है इन कंपनियों से कम से कम 25-30 गुना बड़ी company है वो लेकिन यहाँ पर share price देखो इनका उपर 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 चला तो share price से कुछ भी नहीं मालूम पड़ता है इस पर focus करने के जुरूरत नहीं में है आप market cap पे एक बार focus करो and what market cap says जड़र देखो already Tata Steel एक लाख बीस हजार करोड की company है उसमें tin plate सिर्फ तीन हजार करोड की company यह धाई हजार करोड की company यह धाई हजार करोड की company यह 300 करोड की company बहुत ही छोटी company है अगर आप इन सब को add कर दोगे तो लगभग लगभग 10,000 करोड प्लस जो और तीन कंपनिया है उनका भी size क बहुत बड़ा size नहीं है यह तो clear है लेकिन मेरे पास exact number नहीं है मैंने google करने के लिए try किया बट मुझे exact number नहीं मिला बट मोटा मोटी जितना मैंने बाकी और जगा article पढ़े लगभग लगभग उनका size हो सकता है 5000 करोड के आसपास हो total max तो अगर आप total size देखोगे जो merger हो रहा है वो लगभग लगभग 15,000 करोड का यानि कि hardly 10% extra इनको कुछ तो मिल रहा है अच्छा ठीक यह तो market cap हो गया but market cap तो ठीक है फिर भी fluctuate होता है share price उपर नीचे होते रहते हैं तो इसलिए एक बार profit sales revenue यह सब देख लेते हैं कि कितनी बड़ी यह कंपनिया है तो जरह य इनका देखो 300, 1 करोड, 18 करोड मतलब यह merger बहुत ही छोटा है तो इसी को जरह एक बार P-E के एंगल से भी देख लेते हैं कि कहीं आने वाली कंपनिया बहुत सस्ती तो नहीं है जब Tata Steel के अंदर आएंगे तो वो value एड़ करेंगी तो जरह वो एंगल से भी एक बार अगर Tata Steel के comparison में यहाँ पे यह कंपनिया जो है वो महंगी है और यहाँ पे जाकर के मर्ज हो रही है वही ज़रा return on equity के एंगल से देखें कि कौन सी कंपनी ज्यादा return on equity देती है तो यहाँ पे आप देखो Tata Steel 23 है और यह भी कुछ कोई बहुत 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 return on equity है वहीं अगर आप ROCE के मामले में देखो कि लास्त तीन साल का तो वो भी inline ही है कोई बहुत ज़्यादा difference नहीं है पहली बात अगर होता भी तो आप देख रहे हो कि बाकी कंपनियों का size ही इतना छोटा है मतलब आप यह बोल रहे हो कि मैं एक लाक रुपया में 100 तो यहाँ पर यह difference है वो चीज आपको पता होनी चाहिए कि percentage wise बहुत कम value addition है लेकिन management को काफी जादा efficiency होगी client का sharing होगा decision लेना बहतर हो जाएगा तो यहाँ पर यह सारे फायदे होंगे इस merger से I hope यह data देखने के बाद आपको थोड़ी clarity आ गई होगी कि यह जो merger है यह सुन sudden फायदा नहीं मिलेगा future में धीरी धीरे फायदा मिलेगा और उस angle से अगर आप buy करना चाहते हो Tata Steel को तो यह आपका call है फिलाल मैं अपने portfolio में hold नहीं करता हूँ खास करके commodity stocks और हाँ इस merger के बाद यह जो कंपनियां है जैसे tin plate Tata Steel और यह सारी इनके employees का क्या होगा तो इस system में fit better fit आ रहे हैं उनको तो उन्होंने रखे लिया था लेकिन जो fit नहीं आ रहे थे उनको opportunity मिली थी काफी लोग को कि Tata Steel में जो हमारे पास कुछ vacancies है वहां पर आगर आप आना चाहते हो तो आप आ सकते हो बिल्कुल उसी तरीके से management ने कहा है कि यहां पर कोई opportunity रहेगी तो हम उनको देंगे तो अगर इन सारी information को summarize करें तो management का इसमें ज्यादा efficiency वाइस फायदा है shareholder का कोई बहुत ऐसा magical फायदा नहीं है और employees का yes कुछ employees का definitely नुकसान हो सकता है So I hope इस analysis से आपको एक fair idea है होगा कि आपको सिर्फ यह merger की news सुन करके buy या sell करना है या नहीं करना एक थोड़े से clarity आई होगी आपको तो अगर आपका कोई feedback है या कोई follow up question है तो आप comment में पूछ सकते हो So में मिलते है नेक्स वीडियो में, thank you so much and jahin